नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Healthy Product Reviews चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में आपको मैं जानकारी देने वाला हूं बहुत ही कमाल के एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट के बारे में, जो कि आपके गले से लेकर आवाज यानी स्वर रिलेटेड प्रॉब्लम्स को ठीक करने में आपको बहुत ही फायदा करने का काम करेगी। इस वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है patanjali की mulethi churna के बारे में, जो कि patanjali दिव्य फार्मेसी के द्वारा बनाई गई एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है। इस वीडियो में आपको patanjali mulethi churna ke fayde, उपयोग कैसे लेना है, कब लेना है, प्राइस, घटक, साइड इफेक्ट, इन सब चीजों के बारे में कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। इसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना है। सबसे पहले बात करें mulethi या mulethi की, तो यह हमारे ayurveda में बहुत ज्यादा इस्तेमाल की जाने वाली जड़ी बूटी है, जिससे कि यष्टि मधु भी बोला जाता है। यह नाम आपने जरूर सुना होगा। पुराने समय से ही कई रोगों को ठीक करने में इसका इस्तेमाल है वो होता है। सबसे पहले बात करेंगे patanjali mulethi powder की कीमत के बारे में, तो इसकी कीमत है बयालीस रुपए, जो कि आपको 100 ग्राम की चूर्ण के लिए देने पड़ते हैं। mulethi churna पेड़ की जड़ों को पीस कर बनाई जाती है, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे इसका कलर हल्का हरा है। बात करें अवेलेबिलिटी की, तो यह patanjali स्टोर पर आपको आसानी से मिल जाएगी। इसके अलावा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पड़ी लिंक से भी आप इसको बाय कर सकते हैं। बात करें घटकों यानी कि इंग्रेडिएंट के बारे में, तो 100 ग्राम की mulethi powder के अंदर 100% mulethi ही एडेड है। इसके अलावा कोई भी चीज है वो ऐड नहीं की हुई है। तो शुद्धता के मामले में हम इसको पूरे में से पूरे नंबर देंगे। अब हम बात करेंगे mulethi churna के यूजेज के बारे में कि mulethi churna के लेने के क्या-क्या फायदे हैं वो हो सकते हैं। दोस्तों, इस mulethi churna का सबसे मुख्य फायदा है स्वर विकारों को लेकर और हमारे गले से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को लेकर। तो यदि आपको गले की आवाज से संबंधित कोई भी समस्या है तो mulethi powder आपको बहुत ही फायदा देने का काम करेगी। पुराने टाइम जो सिंगर्स यानी कि गायक होते थे वो mulethi churna का बहुत यूज करते थे ताकि उनका स्वर सही रहे, गला साफ रहे और स्वर विकार की दिक्कत है वो न हो। जैसा कि इस mulethi churna पर साफ लिखा हुआ है कि यूजफुल इन स्वर भंग, यानी कि स्वर को लेकर, गले की आवाज को लेकर यदि आपको प्रॉब्लम है तो यह आपको फायदा करेगी। स्वर भंग यानी कि किसी कारणवश आदमी के उच्चारण में अंतर होता हो, बोलते बोलते बार बार गले में खराश होने की समस्या हो, गले या फिर आवाज का बैठ जाना, जोरदार बोलने या ज्यादा बोलने से या सर्दी के कारण गला बैठ जाए तो उसमें भी mulethi है वो फायदा देने का काम करती है। कास रोग यानी खांसी होना जो कि गले को भी प्रभावित करती है, उसमें भी यह चूर्ण फायदा करती है। जैसा कि इस चूर्ण पर लिखा हुआ है कि अम्लपित्त यानी कि एसिडिटी में भी लाभदायक है। तो यदि आपको भी एसिडिटी या फिर पेट में जलन होती है या फिर खाना खाने के बाद में आपको थोड़ा भारी फील होता है, पेट खट्टी डकार आने की समस्या है, तो आप mulethi churna का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्योंकि mulethi churna की प्रकृति ठंडी है, इसलिए आप इसे गर्मियों में भी बड़ी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। बॉडी की हीट को कंट्रोल करने में भी यह फायदा करती है। अगर आपको चेस्ट कंजेशन की प्रॉब्लम है तो उसमें भी यह बेनिफिट देने का काम करेगी। तो ओवरऑल बात करें तो mulethi churna आपके गला साफ करने, स्वर को अच्छा करने, गले में ज्यादा बलगम रहने की समस्या है तो उसे ठीक करने, आवाज का जम जाना या फिर भारी हो जाना अगर है तो उसको ठीक करने, गला खराब है या फिर बोलने में रुकावट होती है तो उसको भी ठीक करने का काम mulethi churna है वो करती है और उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ओवरऑल बात करें तो यह कंठ रोग, मुख रोग, नेत्र रोग, सांस या फिर उदर रोग और वात पित्त कफ को शांत कर कई रोगों में रामबाण इलाज करने का काम है वो करती है।
अब हम बात करेंगे आपको इसको कैसे इस्तेमाल करना है। तो आपका तो आपको कुछ इस प्रकार से यूज करना है। दो से चार ग्राम आप mulethi churna को इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि आधा छोटा जो चम्मच होता है टीस्पून, वो आधा भरकर mulethi churna को लेना है और इसको दूध या फिर शहद के साथ में इस्तेमाल करना है। दूध या शहद अवेलेबल नहीं है तो आप पानी के साथ में भी mulethi churna को इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी सीरियस बीमारी है और उसके लिए आपको mulethi churna को इस्तेमाल करना है तो पहले डॉक्टर की सलाह है वो जरूर लेनी है। साइड इफेक्ट की बात करें तो कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते। नेचुरल प्रोडक्ट है, नेचुरल तरीके से बनाया गया है, इसलिए इसका कोई भी साइड इफेक्ट है वो देखने को नहीं मिलता। सावधानी आपको यही रखनी है कि अगर किसी के मेडिकेशन वगैरह चालू हैं तो उसको डॉक्टर की सलाह लेनी है। इसके अलावा कोई महिला गर्भवती है या फिर स्तनपान करती है तो उसको इस्तेमाल नहीं करना है। तो दोस्तों यह था patanjali mulethi churna का कंप्लीट रिव्यू। I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर देंगे। भारत के सबसे ट्रस्टेड और क्वालिटेड प्रोडक्ट रिव्यू करने वाले चैनल Healthy Product Reviews का भी सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।